सभी चौधरी भाइयों को नमस्कार। मैं Pankaj Chaudhary, गांव बटकलां, तहसील हरोली, जिला ऊना, हिमाचल प्रदेश से हूं। आज की यह वीडियो हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड और राजस्थान के सभी घृत, बाहती और चांग चौधरी समाज के नाम है। यह वीडियो हमारी मिटती पहचान को उजागर करने के लिए है। आप सभी से अनुरोध है, इसे जरूर देखें। दोस्तों, आज चौधरी समाज राजनैतिक, प्रशासनिक और शैक्षणिक तौर पर दूसरे समाजों से पिछड़ता जा रहा है। इसके कई कारण हो सकते हैं। हमारे समाज के अंदर भी कई विरोधाभास है। एक तबका बड़ी आगे है और एक आज भी गरीबी रेखा के नीचे। कुछ विद्वानों का मानना है कि सामाजिक सुधार न होने के कारण हम पिछड़ रहे हैं, लेकिन सामाजिक सुधार तो 1932 या फिर इससे पहले से भी चल रहे हैं। और कौन सी ऐसी बुराई है जो केवल हमारे ही समाज में है और जिसमें सुधार लाने की जरूरत है और आज तक सुधर ही नहीं रही। आज हम सभी इतने पढ़ लिख चुके हैं कि इन्हें आसानी से उजागर कर सकते हैं। शराब, बेरोजगारी, पाखंडवाद हर समाज का हिस्सा है। निश्चित तौर पर यह सभी गंभीर समस्याएं हैं और जल्द खत्म होनी चाहिए। फिर सिर्फ हमारी समस्या क्या है? मेरी माने तो हमारी समस्या इन सबसे गंभीर है और वो है हमारे राजनीतिक प्रतिनिधित्व को खत्म होना या करना। एक समय पर हमारा समाज राजनीति में उच्चतम स्तर पर था। वर्टिकल बार चौधरी हरदयाल, चौधरी नारायण पराशर और चौधरी सरवण कुमार जैसे नेता कहा गए। इन नेताओं की बदौलत ही भूमि सुधार और आरक्षण जैसे आंदोलन चले और सभी सामाजिक सुधार खुद ब खुद हुए। इनके व्यक्तित्व इतने बड़े थे कि राज्य सरकार इनसे कांपती थी। विरोधी इस बात को जानते थे, इसलिए इन नेताओं को खत्म करने की योजनाएं बनाई गईं। आज 20 लाख से बड़ी आबादी वाले समाज के साथ हर जगह धांधली हो रही है। आप आरटीआई डालते हैं, कोई जवाब नहीं आता। अगर आ भी जाए तो आप क्या कर लेंगे? आप कोर्ट जाते हैं, आपकी कोई सुनवाई नहीं होती। मीडिया आपकी कोई खबर उजागर नहीं करता। ऐसे में हम सब एक राजनीतिक घुटन महसूस कर रहे हैं। कुल मिलाकर हमारा विकास का पहिया, जिसे एक समय हरदयाल जी, पराशर जी, सरवण जी और अन्य विद्वानों ने चलाया था, आज थम चुका है। अब बिरादरी के कुछ विद्वानों का मानना है कि हमें फिर से राजनीति भूलकर सामाजिक सुधार की तरफ जाना चाहिए। सामाजिक सुधार की बात एकदम बेतुकी है। राजनीति में आने से बड़ा कोई सामाजिक सुधार नहीं है। जब आप सामाजिक सुधारों की बात करते हैं तो विचार खुद अपने आप राजनीति की तरफ पहुंच जाते हैं। और फिर सामाजिक सुधार कौन लाएगा? कोई संस्था या फिर पंद्रह या बीस लोगों की टोली?
क्या कोई संस्था 20 लाख लोगों में कोई सुधार कर सकती है? उनको शिक्षित कर सकती है? उनको रोजगार दे सकती है? नहीं। हर एक संस्था की अपनी सीमाएं हैं। कोई भी संस्था सरकार की जगह नहीं ले सकती। अंततः हमारे पास सिर्फ सरकार ही बचती है। आज़ादी से पहले जब अन्य जातियां अंग्रेजों से मिलकर शासन कर रही थीं, तो वो भी राजनीति ही थी। और इन जातियों को इस राजनीति का कितना फल मिला है आप और मैं जानते ही हैं। ठेकेदारी की प्रथा अंग्रेजी काल की जमींदारी प्रथा से ही आई है। अंग्रेजों के समय से ही राजनीति में दूर रहने की सजा हमें मिल चुकी है, अब दोबारा गलती नहीं। सामाजिक सुधार शिक्षा और व्यक्ति की आर्थिक स्थिति के साथ जुड़े हैं। समाज बदलने में काफी समय लग जाता है। फिर जितना भी शिक्षित समाज हो, कुछ बुराइयां साथ चलती ही रहती हैं। लेकिन जब राजनीतिक आंदोलन आते हैं तो समाज एकदम से ऊर्जा से भर जाता है। हो सकता है कि हर राजनैतिक आंदोलन कामयाब न हो, लेकिन इससे जो चेतना आती है वो कई सुधार करके जाती है। बहुत बहुत धन्यवाद। चौधरी एकता जिंदाबाद।